मेरी फुलवारी में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम फिर एक नए वीडियो के साथ मिल रहे हैं। इस वीडियो में जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे सामने बहुत ही खूबसूरत रेन लिली का पौधा रखा हुआ है और उसमें देखिए कितनी सारी कलियाँ आ गई हैं और ये क्योंकि बरसात के मौसम में ही ये इसके फ्लावर खिलते हैं और कल थोड़ी सी बूंदाबांदी हुई है तो देखिए फूल इसमें खिल गए हैं, पिंक कलर के हैं और इसके जो फूल हैं वाइट कलर में भी आते हैं, येलो कलर में भी आते हैं। तो दोस्तों, क्योंकि ये बरसात के सीज़न का मौसम है और अभी मानसून जल्दी से आने वाला है तो हम रेन लिली के पौधे में कुछ ट्रीटमेंट कर लें, कुछ इसकी ऐसी तैयारी कर लें कि जब ये बरसात आ जाए, मानसून का मौसम मौसम तो ये भर भर कर फूल दे। इसके लिए हमें कुछ काम अभी से ही दोस्तों कर लेने चाहिए। तो आज हमारा वीडियो इसी पर होगा, हम इसी पर डिस्कस करेंगे कि बरसात से पहले हम रेन लिली में कौन से ऐसे ज़रूरी काम हैं जिसको हमें निपटा देना चाहिए। तो दोस्तों आप देखिए, पहला, क्योंकि इसमें साल भर थोड़े थोड़े इक्के दुक्के फूल खिलते ही रहते हैं, तो पहला आप देखिए जिस जैसे जैसे फूल स्पेंट होता रहे, आप इसकी जो नीचे से स्टिक है आप इसको तोड़ते चले जाइए, तो इससे जो दूसरी कलियाँ हैं वो बहुत अच्छे से बनती हैं और ये सूखे फूल हटा देना चाहिए। दूसरा पहला काम है, क्योंकि ये साल भर से ऐसे रखे रहते हैं और बारिश के मौसम में ही फूल देते हैं, तो आप देख रहे होंगे इसमें बहुत सारे जो घास फूस है इसकी पत्तियाँ सूख गई हैं और बहुत सारी पत्तियाँ आप देखते हैं कि ये सड़ भी गई हैं। तो इस तरह आप अपने गमले की पहले तो सफाई कर दीजिए, जितनी भी इसकी बेकार सी जो पत्तियाँ हैं थोड़ी सी गुड़ाई करके इस तरह की पत्तियों को बिल्कुल अलग कर दीजिए, तो पौधे को बिल्कुल क्लीन और साफ़ कर दीजिए। तो इस तरीके से पहला काम ये है कि पौधे में जितनी भी सूखी पत्तियाँ या सड़ी हुई पत्तियाँ हैं इनको हटाकर पौधे को साफ़ कर दें। दूसरा, अगर आपका काफ़ी दिनों से पौधा गमले में लगा हुआ है और ये काफ़ी भर गया है, क्योंकि इसके बल्ब होते हैं और प्याज की तरह के छोटे-छोटे बल्ब होते हैं, बल्ब से लगता है, तो क्या होता है कि साल भर जब पौधा लगा रहता है तो बल्ब इसमें लगातार डिवाइड होते रहते हैं, तो एक समय आता है कि गमला पूरी तरह से भर जाता है, बल्ब और अधिक बढ़ने की उसमें जगह नहीं होती, तो गमले की मिट्टी पूरी कस जाती। तो आप चाहें तो इस पौधे को सारा, इसके जितने भी बल्ब हैं इसको आप हटा सकते हैं। एक बार इसको रिपॉटिंग कर देंगे तो बरसात में बहुत अच्छा इसका रिजल्ट आएगा, बहुत ही फूल खिलेंगे। तो आप इन मिट्टी को उलट कर इसके सारे बल्ब निकाल लीजिए। तो इसमें जो बड़े-बड़े बल्ब होंगे तो बड़े बल्ब में ही ज़्यादा ही फ्लावर की बड्स बनती है, तो आप बड़े बल्ब को लगा दीजिए और जो छोटे बल्ब हैं वहाँ से हटा दीजिए। तो और बल्ब की संख्या पौधे में कम कर दीजिए। छोटे बल्ब कहीं अलग लगा देंगे तो वो बाद में उसमें से फ्लावरिंग होगी, उसमें थोड़े समय बाद होगी। तो इस तरीके से आप सारे बल्ब को निकाल कर रिपोर्ट कर सकते हैं और जब आप इसको रिपोर्ट करें तो फिर से इसकी दूसरी मिट्टी बना दें और मिट्टी इसकी पोरस रहे, क्योंकि बल्ब से लगता है तो जो बल्ब डिवाइड होते हैं पोरस मिट्टी में बहुत अच्छे से डिवाइड हो जाते हैं। तो आप इसमें मिट्टी, एक भाग मिट्टी ले लीजिए, एक भाग कोकोपीट ले लीजिए और एक भाग गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट में से डाल दीजिए तो आपकी ये बहुत ही अच्छी मिट्टी बन जाएगी जिसमें बहुत ही फ्लावरिंग इसमें अच्छे से होगी। और दूसरा, समय-समय पर इसमें थोड़े-थोड़े दिनों के बाद इसकी जो खरपतवार है हटा दीजिए और हल्की गुड़ाई, इसकी मिट्टी को थोड़ा सा ढीला करते हुए हल्की गुड़ाई कर देनी चाहिए। और 15-20 दिनों में, क्योंकि अभी गर्मियाँ चल रही हैं, तो हम इसमें कोई जो हार्ड केमिकल वाली जो खाद है वो इसमें नहीं डालना चाहिए। वैसे इसमें ज़्यादा खाद की ज़रूरत पड़ती भी नहीं है, पर इसमें आप सरसों की खली का बहुत ही पतला सा जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है वो आप 15-20 दिनों में एक बार दे सकते हैं। या फिर आपके पास अगर वो ना हो तो आप जो गोबर की खाद है उसी को या टी कंपोस्ट है उसी को पानी में घोलकर अगर लिक्विड फर्टिलाइज़र इसमें आप डालते हैं तो बहुत अच्छा होता है। सूखे की बजाय वो इसमें और अधिक जो है काम करता है। तो बारिश से पहले दोस्तों आपको ये जो दो तीन ज़रूरी काम है, एक रिपोर्टिंग का काम है, आप बल्ब निकाल के इसकी मिट्टी को चेंज कर दीजिए और इसकी जितनी भी पत्तियाँ सूख गई हैं, सड़ गई हैं, उसको अलग कर दीजिए और बीच-बीच में आप गुड़ाई करते रहिए। तो आप देखेंगे कि बारिश के मौसम में आपके जितने भी पॉट हैं, और दोस्तों ये भी है कि ये जो पौधा है बहुत इजी ग्रो है, तो आप इसको कई से बरसात आने से पहले कई से पॉट्स में लगा लीजिए। आप जब इसका बल्ब एक पॉट से निकालेंगे तो एक पॉट के बल्ब से आपके दो पॉट बन जाएंगे। तो इस तरीके से कई लगा लीजिए तो आपके जो बरसात में है इसकी बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होगी और पूरे चार पाँच महीने तक इसमें फूल देता ही रहेगा। तो आप अपने गार्डन में इस फूल को, रेन लिली को आप ज़रूर लगाइए और आपके यहाँ हमेशा फूल बने रहेंगे। तो दोस्तों अब इस वीडियो को यहीं समाप्त करती हूँ। अगले वीडियो में फिर किसी टॉपिक के साथ मिलूँगी। अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और इसे शेयर कीजिएगा। अब अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।